चलो बेटा मानो बहुत सो लिए उठ जाओ अब तुम्हें स्कूल नहीं जाना मम्मा उठ जाता हूँ थोड़ी देर में बेटा बस उठ जाओ फोचन खाओ और फोरण से स्कूल जाओ वहीं दूसरी तरफ रानी कवे भी राजु कवे को उठा रही थी सारे नने बच्चे तयार होकर अपने अपने बैक्स लेकर इसकूल चले जाते हैं दोस्तों अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें क्योंके ये कहानी आगे और भी जादा इंटरस्टिंग होने वाली है हम बच्चों का जीवन तो बस इसकूल में रह गया है रुजाना इसकूल जाओ पढ़ाई करो बस इसी में हमारा सारा दिन खतम हो जाता है हाँ तुम ठीक कह रहे हो हमारे जीवन में अब कोई मज़ा नहीं रहा तो और आब हम कुछ कर भी कह सकते हैं हमारे ममा बापा चाते हैं के हम पढ़ लिक कर कुछ बन जाएं वैसे दोस्तों एक उपाए है मेरे पास क्यों ना हम इसकूल का बोल कर निकरें और नदी के पास जाकर हम पार्टी करें और सारा दिन खूब मज़े से खेलें उपाय तो बढ़िया है दोस्तों हम ऐसा कर सकते हैं इस तरह हमारे ममा पापा को भी कभी पता नहीं चलेगा तो बस तै रहा कल हम सब स्कूल नहीं जाएंगे फिर अगले दिन सुबा सुबा सारे बच्चे स्कूल जाने के लिए तैयार हो जाते हैं बाबा मैं स्कूल जा रहा हूँ मुझे थोड़े पैसे दे दो ताके मैं स्कूल में कोई चीज खरीद कर खालू हाँ हाँ क्यों नहीं मेरे बेटे अभी देता हूँ पैसे ममा कुछ पैसे दे दो हम बच्चों ने आज स्कूल में पार्टी रखी है अरे वाँ पार्टी रखी है ये तो बहुत अच्छी बात है ये लो पैसे राजु कववा भी कालु कववे से पैसे ले ले लेता है अब सारे बच्चे अपने-अपने बैक्स लेकर इस्कूल चले जाते हैं चलो पक्षियों चल्दी से नदी के किनारे चलते हैं कोई देख ना ले हमें फिर मज़े से पार्टी करेंगे वहाँ जाकर हाँ हाँ चलो चलो चल्दी चलो सारे सारे बच्चे नदी के किनारे आकर बैठ जाते हैं और अपने अपने पैसों से आइस्क्रीम खरीद कर खाने लगते हैं वाँ भाई मज़ा ही आगया आज तो पढ़ाई से तो जान छुट गई हमारी ये सब मेरे बढ़िया उपाई की वज़ा से हुआ है चलो दोस्तों अब लुका चुपी खेलते हैं बहुत मज़ा आएगा सब बच्चे अपने इस्कूल बैक्स एक तरफ रख देते हैं और आपस में खुँ मज़े से खेलने लगते हैं चलो दोस्तों अब हमें घर चलना चाहिए क्योंकि स्कूल की चुटी का समय हो गया है सारे बच्चे अपने अपने बैक्स उठाते हैं और अपने अपने घरों की तरफ चले जाते हैं मम्मा आज तो बहुत मज़ा आया स्कूल में अब तो मैं रोज जाओंगा स्कूल साथ मुझे बहुत मज़ा आया मानो चिरे पढ़ाय में भी दिल लगाओ मैं चाहती हूं के मेरा बेटा पढ़ लेकर बहुत आगे जाए बस अगले दिन बेवे सारे बच्चे इसकूल की चुटी करके नदी के किनारे आकर आपस में खेल रहे थे राजु कवे जब से तुमने ये इसकूल पंग करने का उपाई दिया है हमारे तो मज़े ही लग गए पढ़ाय से तो अब बिलकुछ जाँ छुड़ गई हमारी बस ऐसे ही चलता रहे कभी किसी को कुछ पता न चले वे सारे नने पक्षी बहुत जादा ही खुश थे और अब तो वे जराती भी पढ़ाई नहीं करते थे पर उन्हें ये पता ही नहीं था कि पढ़ाई ना करके वे अपना कितना बड़ा नुक्सान कर रहे हैं फिर एक हफ़ता ऐसे ही गुजर जाता है अरे बच्चों तुम सब यहां नदी के पास क्या कर रहे हो और तुम्हारे पास तो ये बैक्स भी हैं क्या इस्कूल के बच्चे हो तुम सब हाँ अंटी जी हम इस्कूल के बच्चे हैं अच्छा इसका मतलब तुम सब बच्चों ने स्कूल की छुटी की है बच्चों ये तो बहुत गलत किया तुम सब ने कुछ गलत नहीं किया हमने हम तो रोज स्कूल की छुटी करके यहां आकर आराम से खेलते हैं अरे बाप रे ये तो बहुत गरत कर रहे हो तुम सब तुम सब पक्षी तो बहुत कुश किसमत हो जो तुम्हारे ममा पापा तुम सब को स्कूल भेजते हैं और तुम सब अमीर घर से हो पता है बच्चों मुझे पढ़ने लिखने का कितना शौक था परन्तु मैं स्कूल ना जा सकी क्योंके मैं बहुत गरीब घर से थी कहाश कि मैं भी तुम बच्चों की तरह स्कूल जाती और मेरा पढ़ने लिखने का सपना पूरा हो जाता बहच्चों तुम सब इसको ना जाकर अपने साथ बहुत गलत कर रहे हो अपने ममा पापा को धोका दे रहे हो जोके तुम पर पूरा भरोसा करते हैं ये सब बात सुनकर उन सारे बच्चों को अपनी गलती का एसास होता है सारे बच्चे फॉरान अपने बैक्स उठाते हैं और अपने अपने घरों की तरफ चले जाते हैं फिर अगले दिल सुबह सब बच्चे खोशी खोशी इसकोल चले जाते हैं बहुती याद आती है रानी की रानी के जाने के बाद तो मैं बहुती अकेला रह गया हूँ अब मुझे अकेले ही अपने राजू का ख्याल लखना पड़ता है रानी तुम क्यूं चली गए इतनी जल्दी अगर आज तुम होती तो आज हम सब कितने खुश रह रहे होते ओ हो कालू कवे अब उदास तो ना हो रानी कवी की बस इतनी ही जिंदगी लिखी थी तो अब क्या कर सकते हैं कालू कवा अपने बेटे राजू कवे से बहुत जादा प्यार करता था और कभी भी किसी भी हालत में इसे खोना नहीं चाता था ये लो बेटे राजू मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारी पसंद का गाजर का हलवा बनाया है चली से खालो गरम गरम है गाजर का हलवा अरे वा बाबा मुझे तो ये बहुत पसंद है बाबा आपने ये हलवा तो बहुत मज़े का बनाया है पर मम्मा के जैसा नहीं है, मम्मा तो बहुत जारा मज़े का बनाती थी क्या राजू, अभी पहली बार तो बनाया है मैंने अब जब रुजाना बनाता रहूंगा तो तुम्हारी मम्मा जैसा बनाना सीख जाऊंगा मैं कालुकवा राजुकवे की कोई बात नहीं टालता था उसकी हर एक फर्माईश पूरी करता था कालुकवा तो रोज़ाना ही अपने बेटे राजुकवे को पूरे जंगल की सेर भी करवाता था अरे क्या हुआ बेटा तुम यहाँ पर क्यों रुग गए अभी तो हमें पूरा जंगल घूमना है बाबा बाबा बस मैं अब और नहीं उर सकता मैं बहुत ठग गया हूँ मेरे तुपरों में दर्ध हो गया तो क्या हुआ बेटा आजओ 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 अपने बाबा की पीट पर बैच जाओ मैं तुम्हें अपनी पीट पर बिठा कर पूरे जंगल की सैर करवाता हूँ तुम्हें बहुत महनत करनी है और अपने बाबा का नाम रोशन करना है ना ठीक है बाबा मैं बड़ा हो जाऊंगा ना तो आपका नाम जरूर रोशन करूंगा अरे कालु कवे राजु कवे अब इतना भी छोटा बच्चा नहीं जो तुम इसे पूरे जंगल में अपनी पीट पर बिठा कर गुमा रही हो बुलबुल बेहन मैं अपने राजु की खुशी के लिए कुछ भी का सकता हूँ किसी को मार भी सकता हूँ और खुद मार भी सकता हूँ क्या कालु कवे अब इतनी बड़ी बड़ी बाते मत करो मेरी तो हसी निकल लई है दूसरी और दूसरे जंगल में सिर्फ उलुओं का राजे था वे उलु बहुत जादा शेतान थे वे सिर्फ अपने बारे में सोचते थे और पक्षी तो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं थे दोस्तों ये कहानी आगे बहुत जादा अच्छी होने वाली है इसलिए इस कहानी को एक लाइक तो जरूर कर दें शुकर है उलु जी कि मेरे बेटी की तब्यट ठीक हो गई वरना इसकी खराब तब्यट ने तो मुझे परिशान ही करके रख दिया था हाँ पतनी जी मेरा बेटा बिल्कुल ठीक हो गया वरना इसकी खराब सबीयत ने तो मेरी रातों की नींद उड़ा दी थी उलो जी कुछ दिनों पहले मैंने एक मनत रखी थी कि अगर मेरा बेटा बिलकुल ठीक हो जाएगा तो मेरे पती एक कवे के बच्चे की बली चड़ा देंगे इसलिए उलो जी आपको कहीं से भी एक कवे का बच्चा ढूनकर उसे मारना होगा क्या कवे के बच्चे की बली पिरत्तम मैं तो तुम से परिशान आ गया हूँ तुम ये अजीब औ गरीब मनते मांगकर मुझे परिशान कर देती हो अब तुम खुद ही बताओ मैं कवे का बच्चा कहां से ढूनकर लाँगा हमारे जंगल में तो सिर्फ उलो रहते हैं मैं क्या करूँ तुम्हारी मनत कैसे पूरी करूँ देखें उलो जी अगर आपने मेरी मनत पूरी ना करी तो मेरा बच्चा दुबारा से बिमार हो सकता है और मैं ऐसा रिस नहीं ले सकती इसलिए मनत तो आपको मेरी पूरी करने ही होगी कुछ की जिये ना कवे का बच्चा ढूनना बहुत असान है अच्छा अच्छा ठीक है मैं कुछ करता हूँ परन्तु आगे से ऐसी कोई भी मनत न मागना जो मैं पूरी ना कर सकूँ फिर वे उल्लू कवे का बच्चा ढूनने परोस में मिठु मराज के जंगल में चला जाता है अरे राजू कहा जा रहे हो भाई बाबा मैं घर में बैठा बैठा ठग गया हूँ मैं अपने दोस्तों के पास जा रहा हूँ आज जाओंगा थोड़ी देर में ठीक है पर समय से आजाना वापस तुम्हें तो पता है ना कि तुम्हारे बाबा को तुम्हारी कितनी चिंता रहती है हाँ हाँ बाबा मैं आज जाओंगा आप मेरी चिंता मत करना ऐसा बोलकर राजु कववा अपने दोस्तों के पास चला जाता है चलो परोस के जंगल में तो आ गिया हूँ बस अब मुझे जल्दी से कोई कववे का बच्चा मिल जाए तो मेरा काम हो जाए वे शेतान उल्लू कववे के बच्चे की तलाश में चंगल में इदर उदर घूम रहा था तब उसे राजु कववा दिखाई देता ही वे चलाक उल्लू फॉरण से राजु कववे के पास आता ही अरे बेटा कववे यहां बैठे क्या कर रहे हो तुम मुझे लगता है तुम अपना घर बूल गए हो ना है ना आजो आजो मैं तुम्हारे घर छोड़ देता हूँ मुझे पता है तुम्हारा घर उल्लू अंकल मुझे नहीं जाना आपके साथ बाबा कहते हैं कि उल्लू बिलकुल भी अच्छे नहीं होते वे सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं वैसे ठीक करते हैं तुम्हारे बाबा मैं अभी सिर्फ अपने ही बारे में सोचता हूँ राजु कवे के अकेले होने का फाइदा उठा कर वे चलाक उल्लू राजु कवे को पकड़ कर अपने साथ ले जाता है शाम होने को आई थी, राजु कववा अभी तक घर पर नहीं आया था, जिस कारण कालु कववा तो बहुत जारा परिशान था शाम होने को आई है, ना जाने कहां रे गया राजु, इतनी देर तक तो कभी घर से बाहर नहीं रहता वो, चलो जाकर देखता हूं कालु कववा राजु कववा की चिंता में उसे ढूनने निकलता है अरे नने तोते राजु कववा कहा है वो तुम्हारे साथ खेलने आया था ना नहीं कालू अंकल राजू कववा तो आज हमारे पास नहीं आया बलके हमने तो उसका बहुत इंतिसार किया पर वे आज हमारे पास आया ही नहीं किया तो फिर मेरा राजू कहां चला गिया वो तो तुम्हारे पास आने के लिए निकला था अब तो कालु कववा बहुत जारा परिशान हो गया था और वे राजु कववे को चंगल में इदर उदर ढून रहा था राजु, राजु मेरे बेटी कहा हो तुम, मुझे आवाज दो, अपने बाबा को आवाज दो, देखो मैं तुम्हें कब से ढून रहा हूँ काफी राज हो गई थी, पर राजु कववा तो कहीं पर भी नहीं मिलता, पिचारे कालु कववे का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया था तब ये कबूतर कालु कववे के पास उसे कुछ बताने आता है कालु कववे कालु कववे, तुम्हारे लिए एक बहुत बुरी खबर है, मैं अभी दूसे जंगल की तरफ से आ रहा हूँ मैंने देखा कि एक उल्लू तुम्हारे राजु कववे को पकड़ कर ले जा रहा था मुझे तो लग रहा है कि उसने तुम्हाहे राजु कवव का गिड़नेप कर लिया है जाओ कालु कवव जल्दी से उल्लुों के जंगल में जाओ तुमें तो पता हैं कि उल्लु कितने जादर जालिम होते हैं बस ये सुनकर तो कालु कववा भागा भागा दूसरे जंगल की तरफ जाता है और काफी ढूरने के बाद कालु कववा उस जंगल के उल्लु माराज के पास पहुंची जाता है उल्लू महाराज आपके ही जंगल के किसी उल्लू ने मेरे राजु कवे का गिड्नैप कर लिया है कुछ कीजिए ये क्या हो रहा है आपके जंगल में मेरे मासूम बच्चे की आखिर क्या गलती है उसे क्यूं पकड़ा है छोड़ दें उसे तुम्हारे बच्चे को इसलिए पकड़ा है कि उल्लू की पत्नी ने एक मनत मांगी थी कि अगर उसका बच्चा ठीक हो जाएगा तो वे एक कवे के बच्चे को मार डालेगी तो आप क्या कर सकते हैं मनत तो पूरी करनी होती है न इसलिए तुम्हारे बच्चे की तो बली चड़के ही रहेगी उल्लू माराज याद रखना अगर मेरे बच्चे को जरा सी खरोश भी आई न तो तुम्हारे पूरे जंगल को जला डालूँगा छोड़ूँगा नहीं तुम सबको कवे का गुसा देकर तो उल्लू माराज को बहुत जारा गुसा आजाता ही ओए कवे तुम्हारे बच्चे को कल मारना था लेकिन तुमने मुझे बहुत जारा गुसा दिला दिया है अब तो देखो तुम्हारे सामने ही अभी के अभी तुम्हारे बच्चे को मार डालूँगा फिर मैं भी देखता हूँ के तुम कर क्या सकते हो आखिर जाओ सैनिक अभी के अभी जाकर उस उल्लू को और कवे के बच्चे को लेकर यहां पर आओ थोड़ी देर में सैने कलु कवे के बेटे राजु कवे को लेकर वहाँ पर आते हैं महराज जी इस कवे के बच्चे को तो हमें कल मारना था ना तो आप अभी कुछ आते हैं से मारना वो इसलिए उलू के इस कवे ने मुझे बहुत जारा गुश्र दिला दिया है सारा मैं भी तो देखू ना के ये कववा आखिर कर भी कैसकता है वो कहते हैं ना कल करे सो आज कर और आज करे तो अभी चलो उलू चल दी से इस कवे के बच्चे को अभी के अभी मार डालो मेरे सामने नहीं नहीं उल्लू अगर अपने जंगल के उल्लू की जान प्यार है तो मेरे बेटे को छोड़ दो अभी के अभी आखरी बार बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ ना तुम्हें मार दो इसके बचे को वे उल्लू बहुत स्वारती थे सरासी भी देरी नहीं करते और एक बड़े से चाकू से राजुकवे की गर्दन कार देते हैं और बिचारा राजुकवा कालुकवे के सामने तडब-तडब कर मर जाता है बहुत बुरा किया ये तुम उल्लों ने आपके साथ बहुत भुरा किया नहीं देखूंगा अब कुछ नहीं देखूंगा अब तुम्हारे पूरे जंगल को जला डालूंगा मैं ऐसा बोलकर कालू कववा गुस्टे में वहां से चला जाता है बड़ा आया हम से लड़ेगा जब हमारा चीले कुछ नहीं बिगार सकी तो ये कववा क्या चीज है अगली रात आजाती है वे सब उल्लो तो सारी बातें भूल चुके थे पर कालू कववा नहीं भूला था कालू कववा तो इंतिकाम की आग में जल रहा था थोड़ी देर में कालू कववा पेट्रोल का एक बड़ा ट्रक लेकर उल्लो के जंगल में आता है जालिम उल्लो तुम्हारी मौत का वक करीब आ गया है कालू कववा वे जलती हुई मशाल उस पेट्रोल के टेंकर के उपर फेक देगा इतने बड़े धमाकि की वज़ार से पूरा जंगल आग की लपेट में आ गया था और जंगल में जगा जगा काफी ज़्यादा आग लग गई थी उल्लों के बड़े बड़े घर आग में जल रहे थे वे आग तो इतनी बढ़ गई थी कि उल्लू महराज भी उसी आग में चल कर मर जाते ही जंगल का कोई भी उल्लू उस आग से बच नहीं पाता सबी उल्लू उस आग में चल कर मर जाते ही अपने बीटे के खून का बदला लेकर कालुकवा भी उस आग में जल कर मर गया था तो इस तरह उल्लों का पूरा जंगल आग में जल कर पूरी तरह से खतम हो जाता है और इस तरह सभी उल्लों को अपनी गलती की सजा मिल जाती है